दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री शीला दिक्षित से बात कर रहे हैं हमारे सहयोगी कुमार विक्रांथ आपको ज़रा सुना देते हैं सकील भाई क्या कर रहा है दिल्ली के MCD चुनाओ में कॉंग्रेस पार्टी का प्रदर्शन बहुत खराब रहा है हमारे साथ बाचीत करने के लिए दिल्ली की पूर मुखंत्री शीला दिक्षिजी शीला जी आपने का था बहतर होगा उमीड की थी लेकिन धराम हो गई कॉंग्रेस देखिए जब कोई भी जंग में जाता इंसान तो बहतरी की सोचता है और कोशिस भी यही करते हैं कि हम बहतर और कर लें जो पिछले दफ़ा था तो अगर जो वो हम पहले ही सोच रही है कि नहीं होगा बेतर तो फिर लड़ाई नहीं लड़ सकते हैं लेकिन अब जनता ने फैसला किया लेकिन कुछ फैसले कॉंगरेस पार्टी के भीतर भी हुए प्रदेश कॉंगरेस के खिलाफ अजय माकर ने खिलाफ तमाम लोग नार चुनाओ लड़ने का जिसमें जो नाराज भी हो उसको भी अपना बनाने की कोशिस की जाती है तो जिसमें result अच्छे आएं अब वो चीज़ें अगर जो नहीं अपनाई गई तो कमजोरी तो ही है शीला जी कहा गया कि 10 साल बीजेपी MCD में थी उनके खिलाफ एंटी इंकमबनसी थी केज़िवाल सरकार से नाराज़गी थी उसके बात भी कॉंग्रेस का इतना खराप प्रदशन ये बात आप सोच रहे हैं इस बात सही है लेकिन एंटी इंकमबनसी के पास जरूर थी लेकिन इस वाक पे एक माहौल पूरे देश भर में ऐसा चल रहा है कि जहां पर भी बीजेपी है वहां पर वो बीजेपी को वोट कर रहे हैं एक दौर है हिस्ट्री का ये नहीं कि ये हमेशा के लिए रहेगा खतम भी हो जाएगा देखेंगे क्या होता है लेकिन ये हमें कबूर करना पड़ेगा कि हाँ भई रहा है इस तरह का दौर सवाल में वहाँ पर आ रहा है कि केजरीवाल की जो पार्टी है उससे कॉंग्रेस पिछरती दिख रही है नंबर तीन पर थे तीन पर है देखिए पेजरीवाल जी को तो इस चुनाओं में जो वह कह रहे थे हाला कि पहले ही उन्होंने कुछ बहाने शुरू कर दिये थे कि जीतेंगे हम और हम बिल्कुल जीतेंगे और डेंगू के बारे में और पता नहीं क्या कुछ कहा था उन्होंने चिकंगुनिया वगएरा तो केजरीवाल जी का जो परफॉमनस पंजाब में हुआ जो परफॉमनस को वह में हुआ बिल्कुल निली हुआ उससे यह लग रहा है कि लोग अब केजरीवाल जी को और उनकी तोर तरीके को समझ गए हैं और अब उसको जितना मिलना चाहिए उनको सपोर्ट उतना नहीं मिलेगा और I would not like you to compare केजरिवाल's party with Congress के साथ Congress एक पुरानी और सुल्जी भी party है केजरिवाल जी अभी आए है politics में उसके बाद भी केजरिवाल से भी कम सीटे आ रहे हैं आपकी हमारी गलतिया हुए जिम्मेदार कौन है और क्या जिम्मेदारी फिक्स होगी शीला जीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजीजी दिली से कैमरमेंट शकील एहमद के साथ कुमार विकरान सिंग आज तक